ओम गण श्री महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, कृष्ण जन्माष्टमी का पावन पर्व इस बार 30 अगस्त दिन सोमवार को है। इस दिन जन्माष्टमी का व्रत भी रखा जाता है। जन्माष्टमी व्रत को व्रतराज कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार यह दिन भगवान श्री कृष्ण को समर्पित होता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण का पूजन करने और व्रत करने से भगवान श्री कृष्ण की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है। जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है। साथ ही मनचाहा वरदान भी प्राप्त होता है। जो निसंतान दंपत्ति इस दिन व्रत रखते हैं, उन्हें संतान सुख की प्राप्ति होती है। कुंवारी कन्याओं को भी यह व्रत अवश्य ही करना चाहिए। यह व्रत करने से कुंवारी कन्याओं के विवाह में आ रहा विलंब भी दूर होता है और जल्द विवाह के योग बनते हैं। जन्माष्टमी के व्रत को व्रतराज कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार जन्माष्टमी का व्रत करने से एक हजार एकादशियों के व्रत करने के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति होती है। जन्माष्टमी का व्रत करने से कई जन्मों के पापों का नाश हो जाता है और एकादशी पर अन्न खाने का दोष भी दूर हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार जो स्वस्थ व्यक्ति होते हैं और वह जन्माष्टमी का व्रत नहीं करते तो उन्हें मृत्यु के पश्चात नरक की यातना भोगनी पड़ती है। दोस्तों, जन्माष्टमी का दिन भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही खास माना जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप जन्माष्टमी के दिन खा लेते हैं तो इससे आपको भगवान श्री कृष्ण की असीम कृपा प्राप्त होगी। भगवान श्री कृष्ण की कृपा से पापों का नाश हो जाएगा और जब पाप नष्ट हो जाएंगे तो दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाता है, किस्मत साथ देने लग जाती है। आज के दिन इस एक चीज का सेवन करने मात्र से ही भगवान श्री कृष्ण के साथ ही धन की देवी माँ लक्ष्मी भी अपनी कृपा बरसाती हैं और घर में धन धान्य की कमी नहीं रहती। माँ लक्ष्मी अपने भक्तों की धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर कर देती हैं। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रात्रि 12 बजे रोहिणी नक्षत्र में हुआ था और तब चंद्रमा वृष राशि में गोचर कर रहे थे। इस बार भी यह सारे संयोग एक साथ बन रहे हैं, इसलिए इस बार की जन्माष्टमी को बहुत ही खास माना जा रहा है। साथ ही इस जन्माष्टमी पर स्वास्थ्य सिद्धि योग भी है और इस बार की जन्माष्टमी सोमवार के दिन भी है। शास्त्रों में सोमवार और बुधवार के दिन आने वाली जन्माष्टमी को विशेष महत्व दिया गया है। इन अद्भुत संयोग में आने वाली कृष्ण जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण का पूजन करने से भगवान श्री कृष्ण अपने भक्तों को मनचाहा वरदान प्रदान करेंगे।
दोस्तों, इस कृष्ण जन्माष्टमी पर रात्रि पूजन का यानी कि निशिता काल पूजन का शुभ मुहूर्त 30 अगस्त को रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से देर रात बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक का है। भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव रात्रि में मनाया जाता है। जन्मोत्सव मनाने के लिए पहले ही दिन में अपने मंदिर की साफ सफाई कर लें, सभी भगवान जी को स्नान करा दें, तस्वीरों को का साफ कपड़े से पोंछ दें, मंदिर को अच्छी तरह से लाइट वगैरह से सजाएं। भगवान श्री कृष्ण laddu gopal के लिए झूला अवश्य ही रखें और रात्रि 12 बजे पूजन करने से पहले ही स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पीले रंग के वस्त्र पहनकर भगवान श्री कृष्ण का पूजन करना बहुत ही शुभ होता है, इसलिए हो सके तो पीले रंग के वस्त्र पहने। पीले वस्त्र ना हो तो भूलकर भी काले या नीले या अशुभ रंग के वस्त्र ना पहने। साफ सुथरे नए वस्त्र पहनकर भगवान श्री कृष्ण का पूजन करें। रात्रि 12 बजे पूजन के समय सबसे पहले आप अपने मंदिर में एक लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर एक साबुत खीरा रखें। अगर खीरे में डंठल है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन मार्केट में डंठल वाले खीरे बहुत ही मुश्किल से मिलते हैं, तो आप सादा खीरा भी रख सकते हैं। खीरे को आपको मंदिर में रखना है और एक सिक्का लेना है। सिक्के को आप अच्छी तरह से साबुन पानी से धो लें, गंगा जल से शुद्ध कर लें। अब इस सिक्के की सहायता से आप खीरे को काटें। अगर आप पर डंठल वाला खीरा है तो आप खीरे को डंठल को सिक्के से काटें। अगर साबुत खीरा है तो खीरे को बीचों बीच से आपको सिक्के से काटना है। ध्यान रखें, खीरा कटा हुआ नहीं होना चाहिए, ना ही आपको खीरे का जहर निकालना है। पूरा साबुत खीरा आपको मंदिर में रखना है। दोस्तों, जिस तरह एक माँ की कोख से बच्चे के जन्म के बाद माँ से अलग करने के लिए गर्भनाल को काटा जाता है, उसी प्रतीक के रूप में खीरे को काटा जाता है। खीरे काटने की इस प्रक्रिया को नाल छेदन कहा जाता है। खीरा काटने का मतलब है कि भगवान श्री कृष्ण का जन्म हो गया है। दोस्तों, इस खीरे को काटने के पश्चात इसे उठाकर रख देना चाहिए और फिर सबसे पहले भगवान श्री कृष्ण को पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत यानी कि दूध, दही, घी, शहद और गंगा जल, इन पांचों चीजों को मिलाकर इससे भगवान श्री कृष्ण laddu gopal को स्नान कराएं और फिर भगवान जी को पीले रंग के वस्त्र पहनाएं और उनका श्रृंगार करें। अब भगवान जी के सामने एक दिया जलाएं और सुगंधित धूपबत्ती जलाकर भोग मिष्ठान लगाकर आप भगवान श्री कृष्ण का पूजन करें। भगवान श्री कृष्ण की आरती करें, भगवान श्री कृष्ण का भजन कीर्तन करें, अधिक से अधिक radhe radhe का जाप करें।
दोस्तों, पूजन करने के पश्चात आपको सबसे पहले इस खीरे को खाना है। शास्त्रों के अनुसार खीरा काटने से पहले इसमें भगवान श्री कृष्ण का अंश आ जाता है और फिर इस खीरा काट कर जब नाल छेदन की प्रक्रिया पूरी की जाती है, तब इसमें भगवान श्री कृष्ण की दिव्य शक्ति रह जाती है। और जब इस खीरे को प्रसाद के रूप में सेवन किया जाता है तो इससे भगवान श्री कृष्ण की असीम कृपा प्राप्त होती है और जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है। खीरे का यह प्रसाद खाने से संकटों से छुटकारा मिलता है। शास्त्रों के अनुसार जो भक्त भगवान श्री कृष्ण के इस प्रसाद को ग्रहण करते हैं, भगवान श्री कृष्ण स्वयं उनकी संकटों से रक्षा करते हैं। गर्भवती महिलाओं को भी इस प्रसाद को अवश्य ही खाना चाहिए। जो गर्भवती महिलाएं इस प्रसाद का सेवन करती हैं, भगवान श्री कृष्ण उनकी और उनके गर्भ में पल रही संतान की रक्षा करते हैं और संतान होने में कोई भी दिक्कत नहीं आती। दोस्तों, जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण को छप्पन प्रकार के भोग लगाए जाते हैं, लेकिन उसमें सबसे ज्यादा अहम होता है माखन मिश्री का भोग। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण को माखन मिश्री का भोग अवश्य ही लगाएं और इसमें एक तुलसी का पत्ता अवश्य ही रखें। शास्त्रों के अनुसार तुलसी के पत्ते के बिना भगवान श्री कृष्ण भोग को स्वीकार नहीं करते। माखन मिश्री भगवान श्री कृष्ण को अत्यधिक प्रिय है। भगवान श्री कृष्ण जब बाल लीला करते थे तब माखन चुराकर खाते थे, इसीलिए भगवान श्री कृष्ण का एक नाम माखन चोर भी पड़ा। माखन मिश्री भगवान श्री कृष्ण को अत्यधिक प्रिय है, इसलिए जन्माष्टमी के पावन पर्व पर आप भगवान श्री कृष्ण को माखन मिश्री का भोग अवश्य ही लगाएं। दोस्तों, माखन मिश्री का भोग लगाकर आप भगवान श्री कृष्ण का पूजन करें और पूजन के पश्चात इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। माँ लक्ष्मी की कृपा से गरीबी और दरिद्रता का नाश हो जाता है। दोस्तों, आज के दिन इस तरह माखन मिश्री का सेवन करने से भगवान श्री कृष्ण की असीम कृपा प्राप्त होती है और मिश्री की तरह ही जीवन में भी खुशियों की मिठास भर जाती है। इसके अलावा आज के दिन भगवान श्री कृष्ण को धनिए की पंजीरी का भी भोग लगाया जाता है। इसके लिए धनिए के जो साबुत बीज होते हैं उन्हें पीसा जाता है और उनका पाउडर बनाया जाता है। फिर इसे हल्की गैस पर भूनकर इसमें बूरा मिलाया जाता है, यानी या आप पिसी हुई चीनी भी मिला सकते हैं।
इसे बनाकर इसका भगवान श्री कृष्ण को भोग लगाया जाता है और फिर इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करना चाहिए। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण को धनिए की पंजीरी का भोग लगाकर उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करने से भगवान श्री कृष्ण के साथ ही माँ लक्ष्मी की भी असीम कृपा प्राप्त होती है और घर में सुख समृद्धि आती है, धन धान्य में वृद्धि हो जाती है। दोस्तों, जन्माष्टमी का पावन पर्व भगवान श्री कृष्ण को समर्पित होता है। इस दिन अधिक से अधिक भगवान श्री कृष्ण का पूजन करें। भगवान श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त करने के लिए राधा रानी का पूजन करें, radhe radhe का जाप करें। अगर आपने आज के दिन व्रत भी नहीं रखा है तो भी आप सात्विक भोजन ग्रहण करें। मीट, अंडा, प्याज, लहसुन, तंबाकू, मदिरा इत्यादि का सेवन भूलकर भी ना करें। दोस्तों, आप सभी को ks3 radhe krishna Shringar परिवार की तरफ से कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और भी यूजफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.